नाम सत्साइब, संसार के परतेक व्यक्ति का एक ही धर्म होता है और वह है अपने अस्तितु को उस निराकार में मिला देना या विशाला करना रथा सुरत सवदगायो करना मनुस्य जन्म का भी एक ही माहन उदेशय होता है मौक्स वन निर्वान प्राप्त करना आखिरत को सुधारना जो मनुस्य इस धर्म को भूल जाते हैं वे ऐसो आराम का संसारिक जीवन व्यतित करते हैं तो उनको भोतिक जगत के व्यक्ति का जाता है जो व्यक्ति इस धर्म को याद रखते हैं और अपने आत्मा या रूह के धीन होकर के सभी कार्या करते हैं तो उन्हें अध्यात्मिक ज परती आपका क्या दरश्टी कोण वे नजरिया है या उसे आप कैसे देखते हैं इस बात का विशेश वे महतुपून परभाव पड़ता है आप जिसे मानते हो उसे परते एक जिव में देखे और समझे की सामने जो खड़ा है उसमें वही विराजमान है जिसे मैं मानता हूँ और थात आपकी सम्यक दरश्टी है तो संसार का सभी लड़ाई जगड़ा खत्म हो जाता है तो आप सही मार्ग पर है और मंजिल समय आने पर मिल जाएगी कुरान सरी में भी कहा है कि सबका आधार अल्ला ही है और इंदूओं में भी सिव कहते हैं जिसका सबदार्थ होता है कि वह कंकं में विराज मान है संत वैसिक भी यही मानते हैं कि वह मालिक घट घट में होता है उधारन कुए में पड़ेवे मेंड़क को कहां तक दिखाई देगा जहां तक उसकी परीदी होती है अर्थात कुए की जहां तक परीदी होती है वही तक कुए में पड़ेवे में मेंड़क को दिखाई देता है अब अगर मेंड़क कुवे की परीदी से बहार मंडेरी पर आ जाए तो उसको चारो और दूर दूर तक संसार दिखाई देने लगता है या जब होता है जब सुरत सबद का योग होता है तो ऐसे ही सभी मनुष्यों को दिखाई देने लगता है साथ में जोड़ना हमारा लक्षवया उदेशन नहीं है हमारे पूरवजों ने भी यही किया जैसंसरूमनी रविदाजी महाराजी ने भी अपने साथ किसी को नहीं जोड़ा था बलकि उस मालिक के साथ डिरेक्ट जोड़ा था और हमारी उस मालिक ने हमारी उपकारवन सेवा समीत को इतना सक्षम बनाए कि आपको वहीं से जहां पर आप हैं वहीं से मंजिल तक पहुँचने का रास्ता बताया जाएगा मंजिल से भी की एक ही है आप चाहे हिंदू हो मुसल्मानों सिखो इसायों कहीं से भी हो अपनी मंजिल प्राप्त करे सतनाम सत्साइब